Prabhu Yishu मसीह के नाम में आपको अनुग्रह, शांति और आशीष मिले। एक कोई घटना अखबार में आई थी कि त्रिची जो शहर है दक्षिण भारत में, वहाँ पर एक जवान आदमी अपने भेड़ बकरियों को चरा रहा था और एक मेमना जो छोटी भेड़ होती है वो कुएँ में गिर गया और यह आदमी ने भी <clears throat> बहुत कोशिश की, रस्सी पे एक गोल सा बना के उसने डाला के रस्सी में उस मेमने को फंसा के उसको बाहर निकाले और कोशिश कर रहा था और कुछ उसका पैर स्लिप हुआ और वो कुएँ में गिरा और कुएँ में गिरा और अपने आप को वो बचा नहीं पाया, शायद वो तैरना नहीं जानता था और वो आदमी मर गया। वो मेमना भी मर गया और ये आदमी भी, इसका नाम शायद महाराजन था, ये भी मर गया। एक दूसरी घटना है जर्मनी से कि एक ऊँची इमारत पर एक वर्कर काम कर रहा था और जैसे ऊंची ऊंची जगह पर जब पेंटिंग करनी होती है, रिपेयर या मरम्मत करना होता है, तो उनको बाम्बू की लकड़ी से एक प्रकार से मचान बनाना पड़ता है। तो ऐसे कुछ मचान बनाकर वो काम कर रहा था और सारा नीचे घास का इलाका था, तो भेड़ बकरियाँ आकर वहाँ घास को चरने आती थी। अब ये आदमी काम करते करते इसका पैर स्लिप हुआ और ये काफी ऊंचाई से नीचे गिरा और जब वो गिर रहा था वो सोच रहा था कि बस मैं खत्म हो गया, ये मेरी आखिरी अगर कहे तो फ्लाइट है ऊपर से नीचे तक। और जैसे वो जमीन पर उसका शरीर गिरा और बड़ी आवाज सी आई, उस आदमी ने तो सोचा कि मैं खत्म हो गया। जैसे वो गिरा, आसपास के और जो उसके कोलीग्स थे जो उस काम में थे उसके साथ, वो भी दौड़कर उसके पास गए, ये सोचते हो कि ये तो खत्म हो गया। लेकिन वो आदमी थोड़ी ही देर में वापस उठा, उसको थोड़ी बहुत चोट लगी लेकिन वो उठ गया, वो मरा नहीं। और हुआ ये कि जब वो ऊपर से नीचे गिरा तो नीचे एक मोटी सी भेड़ घास चर रही थी और वो उस भेड़ पर गिरा। और भेड़ पर गिरने से उस आदमी को जो चोट लगनी थी वो काफी कम हो गई। फिर इतनी ही चोट लगी कि वो थोड़ा सा घायल हुआ, लेकिन वो मरा नहीं। और उस आदमी ने उसी इमारत पर <clears throat> बाद में एक मेमने की आकृति बनवाई पत्थर की, यादगार में कि एक भेड़, एक मेमना मेरे खातिर, मेरे कारण मर गया और मैं बच गया। और यहीं पर हमें फिर से एक बार Bible की जो सच्चाई है हमारे सामने आती है। Prabhu Yishu मसीह को Bible में परमेश्वर का मेमना कहा गया है। है ना, एक अजीब ये शीर्षक है, परमेश्वर का मेमना। और क्या अर्थ है इसका? देखो, Bible बताती है कि परमेश्वर त्रियुक्त परमेश्वर है, पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा। ये एक रहस्यमय भेद है जो हम अपनी इस साधारण बुद्धि से नहीं समझ सकते, लेकिन ये सत्य है। जैसे मान लीजिए, <clears throat> बहुत अच्छा उदाहरण नहीं है, लेकिन इस त्रिएकता को समझाने के लिए, जैसे पानी है, पानी बर्फ भी बन जाता है और पानी उबालने पे भाप भी बन जाता है, लेकिन वो है ही फाइनली H2O है, डाईहाइड्रोजन ऑक्साइड। तो परमेश्वर भी त्रिएकता में मौजूद है, लेकिन फिर भी पिता, पुत्र, पवित्र आत्मा ये तीन एक है। जैसे मनुष्य है, मनुष्य आत्मा है, प्राण है और देह है। ये तीन बाकायदा अलग-अलग है, लेकिन ये तीनों एक है, तभी मैं एक व्यक्ति बन पाता हूं। तो वैसे ही पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा ये तीन एक है।
और मनुष्य ने जब पाप किया, मनुष्य जब परमेश्वर से दूर हो गया और अपने पाप में लौलीन हो गया, और मनुष्य की सजा निश्चित है, नरक का दंड पाप की सजा निश्चित है, और तब परमेश्वर के पुत्र ने अपनी इच्छा से, अपनी मर्जी से वो उस इस जगत में आ गया। एक कुंवारी के जरिए उसने इस संसार में जन्म लिया। एक पाप रहित मनुष्य की तरह वो इस दुनिया में आया। और जब वो करीब तैंतीस या साढ़े तैंतीस वर्ष का था, अपनी मर्जी से वो कलवरी के क्रूस तक चला गया। और जैसे एक मेमना वध होने से पहले चुपचाप रहता है, प्रभु यीशु मसीह भी चुपचाप क्रूस पर बलिदान हो गया। उसके हाथों और पैरों में कीले ठोक दी गई। उसने चुपचाप सब कुछ सह लिया। मेरे और आपके पापों का बोझ प्रभु यीशु मसीह ने उस क्रूस पर अपने शरीर में उठा लिया। सिर्फ पाप ही मृत्यु लाती है, और अगर प्रभु यीशु मसीह जो पाप रहित है क्रूस पर बना रहता, क्योंकि वो पाप रहित था, तो वो कभी ना मरता। यह हमारी समझ से बाहर है, क्योंकि हम जानते हैं एक सीमा के बाद दर्द, एक सीमा के बाद घायल होना, एक सीमा के बाद खून शरीर से चला जाना, व्यक्ति मर जाता है। लेकिन हम भूल जाते हैं मृत्यु पाप के कारण ही आई, इसलिए हर मनुष्य मरता है। लेकिन प्रभु यीशु मसीह पाप रहित होने के कारण वो कभी ना मरता। लेकिन जब परमेश्वर पिता ने हमारे पापों के सारे बोझ को, जगत के अधर्म को अपने पुत्र के ऊपर लाद दिया उस क्रूस पर, तभी प्रभु यीशु मसीह मर पाया। वो तो स्वयं पाप रहित था और है भी, लेकिन हमारे पाप उस पर लादे गए।
और उसने अपना पवित्र खून क्रूस पर बहा दिया मेरे और आपके प्रायश्चित के लिए। और ये प्रायश्चित होता क्या है? ये प्रायश्चित का सादा ये पश्चाताप से अलग है। पश्चाताप तो होता है कि पापों को मान लेना और छोड़ देना और अब उसकी विपरीत दिशा में चलना। लेकिन प्रायश्चित, प्रोपिसिएशन का अर्थ है कि गुस्से को ठंडा करना और जो व्यक्ति गुस्सा है, क्रोधित है, तो उसको खुश करके अब उसके दया को या फेवर को प्राप्त करना। और प्रभु यीशु मसीह जो परमेश्वर का पुत्र है, जो परमेश्वर का मेमना है, उसने पिता के सारे क्रोध को जो पाप के प्रति था वो अपने ऊपर ले लिया। और ना केवल ये, लेकिन परमेश्वर पिता का प्रेम और उसका अनुग्रह और उसकी दया और उसकी कृपा और उसकी करुणा मनुष्य के लिए, मेरे और आपके लिए, विश्वास करने वाले के लिए उसने उसको सुरक्षित कर लिया, उस पर मोहर लगा ली कि अब जो कोई विश्वास करेगा वो नाश ना होगा परंतु अनंत जीवन पाएगा। ये प्रभु यीशु मसीह ने मेरे और आपके लिए किया। ना केवल ये, वो तीसरे दिन मृतकों में से जी उठा। पहला उदाहरण हमने देखा कि वो व्यक्ति जो गलती से, अपनी इच्छा से नहीं, गलती से कुएँ में गिर गया, ना वो बचा ना उसका मेमना बचा। दूसरा उदाहरण, आदमी ऊंचाई से उसका पैर फिसल गया और वो जाकर उस भेड़ पर गिरा जो भेड़ जानती नहीं थी, लेकिन फिर भी भेड़ मर गया, आदमी बच गया। उसने एक प्रकार से आभार प्रकट किया उस भेड़ के लिए, उसकी एक इमारत बना के, एक आकृति बनाकर। लेकिन प्रभु यीशु मसीह अपनी इच्छा से, अपनी मर्जी से उस क्रूस, उस पहाड़, कलवरी के पहाड़ के ऊपर उस क्रूस पर वो अपनी मर्जी से टांग दिया गया।
और चुपचाप उसने दुख उठाया, वेदना सही, हमारे न्याय और दंड को सह लिया। और आज Yishu का लहू हमें सब पापों से शुद्ध करता है, उसके लिए जो उस पर विश्वास करता है। तो प्रभु करे कि हर पापी सच्चा पश्चाताप करके Prabhu Yeshu पर विश्वास करे और उस भयानक नरक के दंड से बच जाए। Prabhu Yeshu आपको आशीष दे।